Hello students, I am Naveen. स्वागत है आपका मेरे YouTube channel basic maths on tips में। और इस वीडियो में मैं करने वाला हूँ क्लास नाइन्थ चैप्टर सर्कल से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए समय में दिया है A B and C D are two parallel chords of length 5 centimetre and 11 centimetre respectively of a circle. तो देखिए जैसे कि मैंने यहाँ पे रफ फिगर बनाई हुई है, तो यहाँ पर ए बी और सी डी दो कोड हैं और ए बी की लेंथ 5 सेंटीमीटर है, सी डी की लेंथ 11 सेंटीमीटर है। If the distance between chord is 6 centimetre then find the radius of circle. तो यहाँ पर बताया कि अगर इन दोनों कोड के बीच में डिस्टेंस जो है 6 सेंटीमीटर का है, यानी कि यहाँ पर पी क्यू जो है वो 6 सेंटीमीटर है, तो हमें यहाँ पर radius बतानी है सर्कल की, वो क्या होगी। देखिए सबसे पहले हमें यहाँ पर ओ को ए से ज्वाइन करना होगा, ठीक है, और ओ को सी से भी ज्वाइन करना होगा। तो सबसे पहले मैं यहाँ लिख लेता हूँ कि मैंने यहाँ पर ज्वाइन किया है, join O A and O C. अब देखिए यहाँ पर ओ ए और ओ सी ये दोनों अगर हम देखें तो वो radius है सर्कल की, ठीक है। तो मैं यहाँ पर इनको आर मानूंगा, तो मैं यहाँ लिख लूंगा let the radii of circle be R, और साथ में ओ जो है वो सेंटर है and O be the centre. अब देखिए अगर हम यहाँ पर देखें तो यहाँ पर ओ क्यू और ओ पी ये दोनों ही परपेंडिकुलर बना रही हैं। ओ पी जो है वो ए बी पे परपेंडिकुलर डाल रही है और ओ क्यू सी डी पे परपेंडिकुलर डाल रही है। तो मैं यहाँ लिख लेता हूँ कि हेयर ओ पी परपेंडिकुलर है ए बी पर और साथ ही ओ क्यू परपेंडिकुलर है सी डी पर। और साथ ही हमें यहाँ पर ये भी दिया हुआ है कि यहाँ पी क्यू यानी दोनों कोड के बीच में जो डिस्टेंस है वो सिक्स सेंटीमीटर है। तो मैं यहाँ लिख सकता हूँ कि पी क्यू यहाँ पर मुझे सिक्स सेंटीमीटर गिवन है। अब देखिए अगर मुझे यहाँ पर ओ क्यू निकालना हो तो ओ क्यू निकालने के लिए मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पर ओ पी में से पी क्यू को माइनस करूँगा। तो यहाँ पर ओ पी जो है पहले मैं एक्स सेलेक्ट कर लेता हूँ, मैं यहाँ लिख लेता हूँ कि let O P equal to x centimetre. तो अगर मुझे यहाँ पर ओ क्यू निकालनी हो तो मैं करूँगा पी ओ में से पी क्यू माइनस। तो यहाँ पर इस तरह से अगर यहाँ पर मैंने ओ पी या पी ओ एक ही बात होती है, तो यहाँ ओ पी जो है इसे एक्स माना हुआ है, तो एक्स में से पी क्यू में यानी कि सिक्स सेंटीमीटर ये मैं लेस करूँगा तो मुझे ओ क्यू मिल जाएगी। और बाकी अगर हम यहाँ देखें तो यहाँ पर ओ ए और ओ सी दोनों ही आर है, तो मैं उन्हें भी लिख लेता हूँ कि यहाँ पर O A equal to O C दोनों यहाँ पर आर सेंटीमीटर के बराबर हैं। अब देखिए अगर मुझे ए पी निकालनी हो तो ए पी जो है, जैसे कि ए बी पूरा फाइव है तो ए पी जो है वो उसका आधा होगा टू पॉइंट फाइव। उसी तरह से सी डी अगर पूरा का पूरा इलेवन है तो सी क्यू होगा फाइव पॉइंट फाइव यानी कि इलेवन का हाफ। तो इसको भी मैं लिख लेता हूँ और इसका रीज़न लिखूंगा। तो यहाँ लिख लेता हूँ कि ए पी जो है वो हाफ होगा ए बी का, तो it means one upon two into में ए बी जो है वो पूरा फाइव था, तो इस तरह से ये आ जाता है टू पॉइंट फाइव सेंटीमीटर।
तो इसका हम रीजन भी लिखेंगे, perpendicular from centre to a chord of the circle bisect the chord, यानी कि, कि कोई भी परपेंडिकुलर जब कोड पर पड़ता है तो वो कोड को बाइसेक्ट करता है और यहाँ पर वो इक्वल इक्वल पार्ट्स में इसको डिवाइड कर देगा, यानी कि ए पी और पी बी इक्वल हो जाएंगे। उसी तरह से इस पर भी परपेंडिकुलर डल रहा है सी डी कोड पे, तो इसलिए सी क्यू और क्यू डी आपस में बराबर होंगे। उसी तरीके से अब हम यहाँ लिख लेते हैं कि यहाँ पर सी क्यू जो है वो हाफ होगी सी डी की, तो it means one upon two multiply eleven equal to हो जाएगा फाइव पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। अब देखिए यहाँ पर अगर हम देखें तो यहाँ पर दो राइट एंगल ट्रायंगल बन रहे हैं, एक तो बन रहा है हमारा यहाँ ओ ए पी और दूसरा बन रहा है ओ सी क्यू। जैसे कि आप जानते हैं कि राइट एंगल ट्रायंगल में हम पाइथागोरस थ्योरम फिट कर सकते हैं। अब देखिए अगर हम ट्रायंगल ओ ए पी इसकी बात करें तो मैं यहाँ लिख लेता हूँ इन ट्रायंगल ओ ए पी, इसमें हाइपोटेनस जो है वो ओ ए होगी, ठीक है, और बेस और हाइट में इसको ले लेता हूँ, ए पी बेस ले लेता हूँ और पी ओ हाइट ले लेता हूँ। तो मैं यहाँ लिख सकता हूँ कि इस ट्रायंगल के अंदर ओ ए का जो स्क्वायर होगा वो इक्वल होगा ए पी का स्क्वायर, इसमें ब्रैकेट्स में लिख लेते हैं इसको, प्लस पी ओ का स्क्वायर। अब यहाँ लिखेंगे बाय पाइथागोरस थ्योरम। अब देखिए यहाँ पर वैल्यूज पुट कर लेते हैं, तो यहाँ पर ओ ए, तो यहाँ पर ओ ए जो है वो मैंने आर माना हुआ था, ठीक है, जैसे कि यहाँ लिखा हुआ है कि ओ ए आर सेंटीमीटर है, तो यहाँ पर आर का स्क्वायर हो गया इक्वल टू ए पी जो है, अगर हम यहाँ से देखें तो ए पी हमारा टू पॉइंट फाइव सेंटीमीटर है, तो मैं लिखूँगा टू पॉइंट फाइव सेंटीमीटर इसका स्क्वायर प्लस अगर हम पी ओ देखें तो यहाँ पर देखिए पी ओ जो है वो मैंने एक्स माना हुआ था, ये रहा O P equal to x centimetre, तो यहाँ मैं एक्स पुट कर लूँगा। तो हम इसको यहाँ सॉल्व कर लेते हैं, R square equal to two point five का स्क्वायर हो जाएगा सिक्स पॉइंट टू फाइव प्लस यहाँ x square as it is लिख लेते हैं। अब आ जाते हैं हम नीचे वाले ट्रायंगल में जो कि है ओ सी क्यू। तब ओ सी क्यू के अंदर अगर हम देखें तो हाइपोटेनस जो है वो हमारा सी ओ होगा और बेस सी क्यू और हाइट ओ क्यू। तो मैं यहाँ लिख लेता हूँ कि इन ट्रायंगल ओ सी क्यू में यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ कि सी ओ का स्क्वायर इक्वल होगा यहाँ पर सी क्यू का स्क्वायर प्लस ओ क्यू का स्क्वायर पाइथागोरस थ्योरम के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो मैं यहाँ लिख लेता हूँ by P T, short form में मैंने लिख लिया है। तो सी क्यू जो है यहाँ पर अगर हम देखें, देखिए सी क्यू जो है वो फाइव पॉइंट फाइव है, तो मैं यहाँ पर फाइव पॉइंट फाइव पुट कर लेता हूँ प्लस अब ओ क्यू जो है, ओ क्यू देखिए मैंने यहाँ पर ऊपर मानी हुई थी, ये रही, तो यहाँ ओ क्यू जो है वो दे रखी है हमें एक्स माइनस सिक्स सेंटीमीटर, तो एक्स माइनस सिक्स पुट करूँगा मैं यहाँ ओ क्यू, तो मैं यहाँ इसको मेंशन कर लेता हूँ कि ओ क्यू है यहाँ पर मेरी एक्स माइनस सिक्स का होल स्क्वायर। और सी ओ, सी ओ देखिए, सी ओ हमारी radius है यहाँ पर, ठीक है, तो यहाँ इसको मैंने आर माना हुआ है, तो मैं यहाँ पर इसको लिख लूँगा आर, आर का स्क्वायर। तो यहाँ आर का जो स्क्वायर है अब five point five into five point five हो जाएगा थर्टी पॉइंट टू फाइव प्लस इसमें हम आइडेंटिटी लगाएंगे, आइडेंटिटी लगाएंगे ए माइनस बी का होल स्क्वायर होता है ए की टू प्लस बी की two minus two A B. तो यानी कि ए की टू मतलब x square plus B square यानी कि सिक्स का स्क्वायर हो जाएगा thirty six minus two A B का मतलब टू सिक्स ट्वेल्व, तो माइनस ट्वेल्व एक्स। तो इस तरह से हम इसको जो है एक्सपेंड करके ले सकते हैं। ए माइनस बी का होल स्क्वायर हमने यहाँ एक्सपेंड कर लिया है। अब उसको सॉल्व कर लेते हैं। तो देखिए ये लाइक टर्म है थर्टी पॉइंट टू फाइव और थर्टी सिक्स, इसको ऐड कर लेते हैं तो आ जाता है sixty six point two five और बाकी plus x square minus twelve x. अब यहाँ पर अगर देखें तो यहाँ आर स्क्वायर इसके बराबर आया और ये आर स्क्वायर इसके बराबर आया, दोनों ही एक दूसरे के सेम है क्योंकि दोनों ही आर स्क्वायर है यानी कि radius का स्क्वायर है, तो दोनों की लेफ्ट हैंड साइड अगर सेम है तो राइट हैंड साइड भी आपस में सेम होगी। तो हम यहाँ पर इस तरह से लिख सकते हैं कि ये six point two five plus x square मतलब कि यहाँ से और ये, ये दोनों आपस में एक दूसरे के इक्वल होंगे। अब हम यहाँ पर इसको सॉल्व कर लेते हैं। देखिए सबसे पहले यहाँ पर ये एक्स स्क्वायर है, ये भी एक्स स्क्वायर है, अगर इधर जाएगा तो माइनस का होगा तो हम यहीं पे काट लेते हैं, ठीक है। बाकी हमारे पास ये बच जाता है। अब ये ट्वेल्व एक्स जो है वो इधर ले आते हैं, ये प्लस का हो जाएगा, ये माइनस का था, और यहाँ sixty six point two five अपनी जगह पर है और सिक्स पॉइंट टू फाइव इधर आ जाएगा, वो माइनस का हो जाएगा, यहाँ प्लस था तो प्लस माइनस माइनस यहाँ सॉल्व कर लेते हैं। तो जब हम इसको आपस में लेस करेंगे तो आ जाता है हमारे पास सिक्सटी, यहाँ है ट्वेल्व एक्स, तो x is equal to sixty upon में ट्वेल्व, तो ट्वेल्व फाइव जा सिक्सटी होता है, ठीक है। तो इस तरह से एक्स जो है वो फाइव के इक्वल आ गई। तो अब मैं पुट करूँगा एक्स की value five in equation first, first equation में पुट कर लेता हूँ। तो देखिए ज-, सबसे पहले मैंने जो इक्वेशन बनाई थी वो यही बनाई थी, ठीक है, ये फर्स्ट इक्वेशन है मेरी। तो इसमें मैं पुट कर रहा हूँ इसको, तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ कि यहाँ पर आर स्क्वायर जो है वो इक्वल है six point two five plus x square के, तो यहाँ पर six point two five plus यहाँ पर फाइव का स्क्वायर, तो यहाँ पर अगर सॉल्व करें और तो ये बन जाता है six point two five plus twenty five. तो अगर हम यहाँ इन दोनों को ऐड करेंगे तो हमारे पास बन जाता है थ्री वन पॉइंट टू फाइव, ये आर स्क्वायर के इक्वल है। ये देखिए आगे हम इसे सॉल्व करते हैं तो यहाँ पर जो स्क्वायर है वो रूट में कन्वर्ट हो जाएगा, यहाँ पर ट्वेंटी वन पॉइंट टू फाइव, तो ये अंडर रूट में। अब इसको हम सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आएगा फाइव पॉइंट फाइव नाइन ज़ीरो, इस तरह से ये नॉन टर्मिनेटिंग नंबर आ रहा है, तो हम इसको राउंड ऑफ कर लेंगे तो हम इसको कह सकते हैं कि फाइव पॉइंट सिक्स अप्रोक्स, यानी कि मैं कह सकता हूँ कि radius ऑफ सर्कल जो है वो फाइव पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर जो है हमारे पास यहाँ आ गया, जो कि क्वेश्चन में पूछा था, और इसको हम सेंटीमीटर में लिखेंगे। तो मैं आशा करता हूँ कि आपको इस सम समझ में आया होगा। इसी तरह के बहुत से सम्स क्लास नाइन्थ के लिए पहले से अपलोड हैं, आप उन्हें देख सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और नए सम के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।